Hello friends, welcome to my YouTube channel about civil engineering. तो आज हम पढ़ने वाले हैं Beam के बारे में। Beam के बारे में डिटेल स्टडी करने वाले हैं आज हम। आज मैं पढ़ाने जा रहा हूँ Beam के बारे में कुछ ऐसी बातें जो कि आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू और as a multiple choice question हो गया और इंटरव्यू के लिए सारे बातें आपको पूछी जा सकती है। आज हम स्टडी करने वाले हैं Beam की स्टैंडर्ड साइज IS code के अकॉर्डिंग क्या होती है, उसकी मिनिमम साइज आरसीसी के लिए और क्या होती है, और जो और उसके अलावा भी अलग बातें जो कि आपको Construction Site पर, अगर आप कंस्ट्रक्शन मतलब कहीं पे जूनियर इंजीनियर हो या कॉल कुछ भी इंजीनियरिंग का वर्क कर रहे हो आप कई साइट पे JE as a civil engineer, तो आपको ये सारी बातें आप आनी ही चाहिए। और घर का कोई छोटा मोटा कंस्ट्रक्शन हो उसके लिए भी जो कि जो कि बातें साइट पर आपको आती है, मतलब जो किताबी बातें उसके अलावा भी आपको Beam की जो साइज़ होती है जो हम साइट पर यूज़ करते हैं वो सारी size G plus one G plus two के लिए जो मेरे हिसाब से है, जो Approximate है, पर यही यूज़ होती है ज़्यादातर साइट पर, यही हम साइट पर इसे यूज़ करते हैं। वो सारी उसकी साइजेस जो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। और Beam के स्पैन जो होता है, Beam का जो स्पैन वो कितने डिस्टेंस पर होना चाहिए और हो इत, उतना डिस्टेंस हो तो आपको उसके लिए कितने साइज़ का Beam, उसकी हाइट क्या रखनी चाहिए, ये सारी बातें आज की इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए आज का टॉपिक अपना शुरू करते हैं। Beam. Beam आपको पता ही होगा क्या होता है। Beam एक हॉरिजॉन्टल मेंबर होता है, एक हॉरिजॉन्टल स्ट्रक्चरल मेंबर जो कि लैटरल लोड को क्या होता है, रेजिस्ट करता है अपने ऊपर, resist the lateral load applied to the beam. उसके एक्सिस, वो जो लोड होता है लैटरल लोड, उसके एक्सिस पर अप्लाइड होता है। एक्सिस का मतलब देखिए आप, आपका ऐसा Beam होता है, इसके एक्सिस, ये इसका एक्सिस होता है सेंटर से, तो इसके ऊपर क्या आता है, लैटरल लोड आता है Beam के ऊपर, एक्सिस के, उसके एक्सिस के ऊपर। The structural member which is resist the force laterally और transversely apply to the axis is called as a beam. इसे क्या कहते हैं हम, Beam. आपने देखा ही होगा Beam का मतलब आप जब घर बनाते हैं तो Beam स्लैब का जो लोड आता है वो किस पर आता है, Beam पर सबसे पहले। आपकी जो बिल्डिंग बनती है Beam पर सबसे पहले लोड आता है। Beam का एक इम्पोर्टेंट पार्ट है अपने, मतलब बहुत ही इम्पोर्टेंट वर्क है जो कि आपको एकदम करेक्ट होना चाहिए, इस, ये नहीं तो आपका बिल्डिंग को पूरा फेल कर सकता है। तो बी-, Beam के बारे में आज आपको समझ आएगा Beam क्या होता है। इसके अलग-अलग टाइप भी होते हैं, कैंटिलीवर हो गया, सिंपली सपोर्टेड हो गया, फिक्स एंड, ये सारे उसके टाइप्स होते हैं। ओवर हैंगिंग Beam, ये टाइप्स होते हैं उसके। आ, ये मतलब आज मैं टाइप्स के ऊपर नहीं वीडियो लाया हूँ, पर लाऊंगा उसके बारे में भी। अब देखते हैं Beam की जो IS code ने जो साइज डिसाइड करके दिए for residential building minimum size IS code के अकॉर्डिंग हम देखने वाले कितनी होती है, वो होती है नौ इंच बाय बारह इंच, वो होती है नौ इंच बाय बारह इंच। इसका मतलब दो सौ पच्चीस एम एम बाय तीन सौ एम एम ये होती है, ये IS code के अकॉर्डिंग। और minimum size of RCC beam should be, should not be less than, इस ये जो है IS code के अकॉर्डिंग है, किसके लिए ये है, मतलब रेसिडेंशियल बिल्डिंग के लिए। और ये जो है मतलब आप समझ लीजिए इसके, इससे छोटा Beam आप बना नहीं सकते, इससे छोटा आरसीसी Beam आप बना ही नहीं सकते। तो ये नौ इंच बाय नौ इंच के Beam आप, ये आप उसकी मिनिमम साइज़ है आरसीसी Beam के लिए, इससे छोटा आप बना नहीं सकते। इससे बड़ा हो सकता है पर छोटा नहीं हो सकता। मतलब इसका एम एम में करें तो हम दो सौ पच्चीस एम एम बाय दो सौ पच्चीस एम एम होता है। ये था रेसिडेंशियल बिल्डिंग के लिए और छोटी बिल्डिंग के लिए दो नौ, नौ इंच बाय नौ इंच के। पर हमें on the side G plus one, G plus two सभी के लिए बनाना पड़ता है। तो अगर उसके लिए जो है वो मैं लाया हूँ, उसके लिए देखिए आप, आप आपको ऑन साइड ये सारी बात, ये जो मैंने लाए हैं ये जो आप सब Approximate है, पर यही आप ज़्यादातर साइड मतलब हर जगह यही स्टैंडर्ड डायमेंशन यूज होते हैं। जो अब आप की बिल्डिंग है ग्राउंड फ्लोर पर है तो आपका column की जो साइज होती है वो होती है नौ इंच बाय नौ इंच। ये स्टैंडर्ड भी है और यही यूज़ करते हैं ग्राउंड के लिए। और अगर आपकी बिल्डिंग जी प्लस वन है तो जी प्लस वन के लिए आपको दो सौ तीस बाय तीन सौ एम एम का column रखना चाहिए। इसका मतलब हम नौ इंच बाय ट्वेल्व इंच का column रख सकते हैं। ये था उसके लिए दो जी प्लस वन के लिए। अब जी प्लस टू के लिए हम वैसे ही बारह इंच बाय बारह इंच का कॉल Beam हम बनाते हैं। जी प्लस थ्री के लिए भी सेम बारह इंच बाय बारह इंच। जी प्लस फोर के लिए हम दो सौ तीन सौ एम एम बाय चार सौ एम एम, इसका मतलब होता है बारह इंच बाय चौदह इंच। और जी प्लस फाइव के लिए होता है जी प्लस फाइव के लिए तीन सौ बाय साढ़े चार सौ, इसका मतलब आप समझ ही गए होंगे बारह इंच बाय अट्ठारह इंच हो गया। और जी प्लस सिक्स के लिए हो गया चौदह इंच बाय अट्ठारह इंच। ये सेम ही है। मतलब क्या होता है, अगर आपकी बिल्डिंग के लिए तो पाँच और छः ऐसे Approximate सेम ही हो गए, तो ये था। जी प्लस सेवन के लिए था जी चौदह फीट बाय अट्ठारह फीट।
जी प्लस सेवन के लिए भी सेम है। और जी प्लस एट के लिए है, जी प्लस एट के लिए हम यूज़ करते हैं अट्ठारह इंच। इसके लिए बड़ा होगा क्योंकि ये क्या होता है फ्लोर पर हम आगे आगे बढ़ते जाते हैं तो इसकी साइज़ भी column Beam की बढ़ जाती है, इसीलिए ऐसे सेम दस तक होते हैं। मतलब देखिए जी प्लस नाइन है तो अट्ठारह इंच बाय इक्कीस इंच, और जी प्लस टेन है तो इसके लिए है इक्कीस इंच बाय इक्कीस इंच। यहाँ पे column की साइज़ आपकी बढ़ जाएंगी। ये थे मेरे हिसाब से अप्रोक्सीमेट पर यही है, अब सभी साइट पर यही इस डायमेंशन स्टैंडर्ड डायमेंशन यूज़ करते हैं हम लोग। तो ये था स्टैंडर्ड मतलब अप्रोक्सीमेट ऑन Construction Site. आप इससे ये भी ले सकते हैं डायमेंशन, नहीं तो आप आपके हिसाब से भी ले सकते हैं, जो आपके हिसाब से बिल्डिंग की जो साइज़ होंगी और उसके हिसाब से G plus one G plus two के लिए आप ले सकते हैं। ये मेरे हिसाब से था। अगर और देखिए, और मैं एक पॉइंट बताना चाहूँ जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए, अगर आपकी बिल्डिंग जो है थ्री मतलब थ्री स्टोरी थ्री स्टोरी आपकी बिल्डिंग है और उससे कम उससे कम भी, तो उस बिल्डिंग में जो Beam का जो स्पैन होता है वो अगर उन्नीस इंच, मतलब ये जो बिल्डिंग ये स्पैन है ये कितना है उन्नीस फीट या बीस फीट, उन्नीस फीट या बीस फीट के ऊपर हो, तो ये जो उसके जो Beam की जो हाइट होती है, ये जो हाइट होती है ये आपको रखनी चाहिए, ये सारे अप्रॉक्सीमेट है, मतलब ये तीन सौ एम एम तो आपको रखनी चाहिए उस Beam की जो हाइट होती है। ये क्या है हाइट। अगर तीन स्टोरी बिल्डिंग हो और उससे कम हो, दो हो, दो या तीन स्टोरी बिल्डिंग हो और उसके उसमें जो आपको Beam बनाना है वो जो Beam है सिंपली सपोर्टेड Beam, उस उसमें जो स्पैन होता है उसके लिए आपको column की जो साइज़ है, ये जो साइज़ है, ये ब्लैक पेन से करके दिखा रहा हूँ, ये जो साइज़ है Beam की, ये आपको रखनी चाहिए तीन सौ एम एम, तीन सौ एम एम तक। अगर आपकी बिल्डिंग सिक्स या फोर स्टोरी के ऊपर हो, फाइव फाइव स्टोरी के ऊपर, फोर ऐसे फाइव सिक्स स्टोरी आपके फ्लोर हो, फाइव सिक्स फ्लोर मतलब पाँच या छः मंजिला इमारत हो, पाँच छः आठ, तो उस हिसाब मतलब पाँच या छः इस हिसाब से आप देखिए, अगर उस उसका जो अगर स्पैन आपका छः हज़ार एम एम से मतलब उन्नीस फीट या बीस फीट हो, तो आपको उस Beam की जो हाइट होती है, ये जो हाइट होती है, ये हाइट आपको रखनी चाहिए चार सौ एम एम।
ये मेरे अप्रॉक्सीमेट है, मैंने ऑन साइड ये सारी बातें मतलब ध्यान में रखकर निकाली है। इसके लिए आप अलग कैलकुलेशन है, पर ये जो सारी बातें कैलकुलेशन से होकर ही आती है, पर ये इम्पोर्टेंट है, ये आपको ऑन द साइड बहुत ही यूज़फुल रहेंगी। तो आज का ये वीडियो में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और ये जो आप इसकी स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं, नहीं तो मैं अपने Instagram ID about civil engineer पर इसे अपलोड कर दूंगा, आप वहाँ से भी इसे देख सकते हैं। Thank you for watching and subscribe the YouTube channel and goodbye.